किचिन और घर की कुछ ऐसे काम जिसे हमें करने में बहुत ही ज़्यादा ओलजन होती है लेकिन कुछ टिप्स और ट्रिक्स अगर हमें पता हो तो वही काम बहुत ही ज़्यादा हो जाता है मज़दार हो जाता है समय की बचत होती है साथ ही पैसे की भी बहुत बचत होती है लेकि आई हूँ आप सभी के लिए कुछ ऐसे ही टिप्स और ट्रिक्स जिसे आपके घर का काम और किचिन का काम हो जाएगा बहुत ही ज़्यादा आसान तो वीडियो के एंड तक दिखीगा प इस तरह की बॉटल को लेकर आपने देखा होगा हमारे घर में जो बॉटल होती है चाहे वो जैम की हुई या कोई और हुई अकसर वो टाइट हो जाता है उसका जो धक्कन है खोलने का नाम ही नहीं लेता है और उसे खोलने में हमें बहुत ही सारी मेहनत करने पड़ती है अंदर उल्टा करके यह दिखे इस तरह से यानि जो धक्कन है वो अच्छे से भींग जाना चाहिए और थोड़ी देर के बाद हम इसको उठा कर देखेंगे तो आप देखेंगे हमारे जो बॉटल है उसका धक्कन जो है यानि लिट बहुत ही इजिली वो ओपन हो जाएगी तो देखा आपने कितनी असानी से ओपन हो गया है I hope यह टिप से आपके काफी काम आए सिलाई कड़ाई बुनाई तो लगबग हर किसी के घर में होती है तो यह इंची टेप आता है काम सिलाई के जैसके आप सभी जानते हैं लेकिन हम क्या करते हैं इसे यूज करने के बाद इस तरह से इसको छोड़ देते हैं देखने में भी अच्छा नहीं लगता साथ ये जगा भी बहुत ज़्यादा घेरता है तो किस तरह से फोल्ड करना है चले मैं बताती हूँ तो इसका ये वाला जो सिरा है ना इस पे हम क्या करेंगे इस तरह से एक रबड बैंड ले लेंग इसके उपर हमें चड़ा देना है इससे ये जो जगे भी कम घेरेगा और अच्छे से फोल्ड होके भी रखा रहेगा जब भी आप इसको रखेंगे तो ये उधर उधर नहीं फैलेगा और जब भी आपको यूज करना हो तो इसमें से आप इस तरह से रबड मेंड को हटा द अगले बढ़ते हैं और अगली ट्रिक दिखते हैं कई बार हम अपनी घर की जो मसाल दानी होती है उसको साफ करते हैं यानि जो मसाला रखने का बॉक्स होता है उसको रखने से पहले आप क्या कीजे इस तरह से अलमूनियों फोले लीजे या फिर आप कोई टिशू पेपर ले सकते हैं या फिर कोई कागज भी दे सकते हैं इस तरह से आपको अच्छे से इसमें बिछा देना है और इसके बाद आप जो मसाले की डब्बे है ना वो इसके अंदर रखे इससे क्या होगा जो भी मसाला हम यूज करेंगे वो इसके अंदर ही गिरेगा और जब भी आप फिर से इसको बिछा का इसी तरह से इनकटोरियों को रख दीजे इससे जो आपका ये मसाला बॉक्स है एकदम साफ सुतरा रहेगा जल्दे जल्दे आपको साफ नहीं करना पड़ेगा अगला जो टिप है वो है लसन को लेका जब ही हम लसन चीलते हैं तो सबसे बड़ी अकसर जब हम हाँ से इसको तोड़ने के कोशिश करते हैं तो हमारी जो नेल से वो दर्द करने लगते हैं क्योंकि ये इतना हाड होता है हमारी नकून के अंदर घुश जाता है तो इस तरह से आप इसको ये वाला पार्ट है ना इसको आप हटा देजे और इसके बाद आप इसके लिए और कोई भी महनत करने की आपको जरूत नहीं पड़ेगी तो चलिए एक और मैं आपको यहां पे छील के दिखा रही हूं यह दिखिए इस तरह से हमने जो इसका उपर वाला पार्ट है ना इसको हटा दिया है और इसके बाद इस तरह से आप इसको फाड़ कर औ और उसे कटवाने के लिए हमें सुनार के पास जाना पड़ता है डॉक्टर के पास जाना पड़ता है लेके आई हूँ आपके लिए ऐसा ट्रिक जिसे यूज करने के बाद आप कितनी भी टाइट अंगुठी हो उसको आप अपने हाथों से बहुत ही आराम से निकाल सकते है तो इसके लिए आपको इस तरह का प्लास्टिक का धागा ले लेना है और प्लास्टिक का धागा आपके पास नहीं है तो आप उन भी ले सकते हैं या फिर इस तरह की जो रिल रहती है ना सलाई करने के जो काम आती है वो भी ले सकते हैं अब इसको हमें अपनी उंगली पे लपेट लेना है तो सबसे पहले हमें इसको दूसरे पार करना पड़ेगा तो इसके लिए मैं चाकू की मदद ले रही हूं ये देखे इस तरह से हमने अंगुठे की दूसरी पार इस दागे को कर दिया है और इसके बाद हमारा जो ये वाला दागा है आगे वाला इसको हमें अपनी उंगली पे अच्छी से लपेट देना है तो पहले वाले जो दागा जो पीछे हमने छोड़ा था ना उसको आप किसी को भी पकड़ा दीजिए तो मैंने अपनी बेटी को पकड़ा दिया है और इस तरह से हम इसको लपेट देंगे ये देखिए कुछ इस तरह से खा जाई और आपके ये गोमाते जाईये और आप देखेंगे कि आपके अंगुटी बहुत ही आराम से निकलती चलियाएगी अब आप सोच रहे होगे या साबोल लगा लेते या तnew तो बहुत ही अाराम से निकला ती ये दो कि उत्वेट एग़ा दिरेती हीतों आपको स्वेल कोई भी नहों अकेले आप हो और तब किस तरह से निकालना है वो भी मैं पता देती हूं तो यह देखिए रील का जो धागा है वो लिया है मैंने और सेम बैसे ही हमें फिर से इसको इस अंगुठी के पार पहुचाना है तो इसको यहां पर डाले के लिए मैं फिर से चाको की यह देखिए कई खानों में हमारी जो उंगली है वो बट गई है और देखिए इस तरह से आपको करना है तो पहला वाला छोर आपको बिल्कुल भी छूड़ना नहीं है और दूसरा वाला छोर इस तरह से घुमाते चाहिए बहुत ही बढ़िया तरीका है दो लोगों की पूठी हो वो आराम से निकल जाती है यह देखिए कितने आराम से निकल आई फिलाल मेरी तो यह जादा टाइट नहीं थी और दिखिए इस तरह की निशान पढ़ जाएंगे तो इससे कोई टेंशल लेने वाली बात नहीं यह थोड़ी देर में सही हो जाएंगे आज के सभ टिप्स और ट्रिक्स आपको बहुत पसंद आएंगे कौन सा सबसे ज़्यादा पसंद आए है कमेंट करके ज़रूर बताएगा बाबाए एवरिवन और थेंक्स पर वाचिंग